कैसे हालात थे उस दौरान जब वहाँ थे आप?
हालात तो ऐसे थे कि हमें अगले पंद्रह मिनट का नहीं पता था कि क्या हो जाए, क्योंकि फाइटर जेट लगातार हमारे ऊपर से गुजर रहे थे।
हम्म। आप किया आपने?
बहुत डरावना माहौल था, खैर बताने लायक नहीं है, वो बच्चे रोने भी लगते थे कुछ तो। खैर
खाने पीने की सुविधाएँ क्या रहीं?
खाने पीने की आपने देखा होगा जैसे लॉकडाउन में आलम हुआ था, इमरजेंसी लगते ही ऐसे ही वहाँ सारे स्टोर खाली हो गए थे।
जो लड़कियाँ हैं उनके साथ भी मारपीट हो रही है।
बिल, बिल्कुल वो सच बात है, पोलैंड और रोमानिया बॉर्डर बहुत क्रिटिकल सिचुएशन में है, वहाँ मारपीट भी हो रही है, हवाई फायरिंग भी हुई है, इमरजेंसी का बिल्कुल आलम है वहाँ।
बुलंदशहर का एक छात्र जो यूक्रेन में फंसा हुआ था, उसके परिवारजन बेहद परेशान थे, रिश्तेदार परेशान थे। आज वो छात्र अपने परिजनों के साथ बैठा हुआ है, उन अपने परिजनों के पास में है और लगातार यहाँ पर जो उनके रिश्तेदार हैं वो उन्हें देखने के लिए यहाँ आ रहे हैं। और उनसे बातचीत करते हैं कि किस तरह से वहाँ से ये लौटे हैं और किन परेशानियों का सामना करना पड़ा। क्या नाम है आपका?
जी मेरा नाम मोहम्मद जैद है,
मोहम्मद जैद, आप क्या पढ़ाई वहाँ पर कर रहे थे?
M B B S.
M B B S.
जी
तो थोड़ा हमें बताइए कि किस तरह से वहाँ से आप निकल कर आए, जैसे वहाँ फंसे हुए थे, वहाँ के कैसे हालात रहे और कितने लोग थे आप साथ में, कितने आपकी यूनिट में लोग थे?
जी हमारा हॉस्टल था, उसमें कम करीबन सात सौ स्टूडेंट थे और कम उनमें कम से कम छः सौ इंडियन थे।
हम्म।
और तीन महीने पहले ही मैं वहाँ गया था एम बी बी एस के लिए। लेकिन ऐसा था कि हमें सोलह तारीख को ख़बर मिली थी यूक्रेन के प्रेसिडेंट के थ्रू कि हमला होने वाला है। सत्रह तारीख को फिर ऑफिशियल नोटिस आया कि रशियन वापस हो गए, अब हमला नहीं होगा, वरना मैं सत्रह को ही मेरी फ़्लाइट थी, मैं वापस आ जाता।
जैसे ये हमला होने की कैंसिल बात हुई तो आप वहाँ रुके, वरना आने का प्लान पूरा हो चुका था।
फिर मैं हाँ पूरा, क्योंकि मेरी क्लास चल रही थी इस
हम्म, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि यूक्रेन में जो लोग हैं, जब उन्हें अलर्ट किया गया था कि हमला हो सकता है तो वो लोग आ सकते थे, मगर उसके बावजूद भी वो लोग वहाँ पर रुके रहे।
उसके बाद एम्बेसी का नो एडवाइजरी आई कि आप यूक्रेन छोड़ दें, तो यूक्रेन छोड़ दिया, लेकिन छोड़ तो देते लेकिन फ़्लाइट नहीं थी, फ़्लाइट दस दस दिन बाद की मिल रही थी, पहले ही फ़्लाइट सारी बुक थी, तो इसलिए वहाँ रुकना पड़ा।
हम्म।
और बाय ये था कि हमला अचानक हुआ, ये जो हुआ था चौबीस तारीख को, तो इसलिए वहाँ रहना पड़ा, क्या कर सकते थे।
कैसे हालात थे उस दौरान जब वहाँ थे आप?
हालात तो ऐसे थे कि हमें अगले पंद्रह मिनट का नहीं पता था कि क्या हो जाए, क्योंकि फाइटर जेट लगातार हमारे ऊपर से गुजर रहे थे।
हम्म। आपके ऊपर से गुजर रहे थे, जहाँ हमला हो रहे थे, जहाँ फायरिंग चल रही थी, जहाँ मारपीट चल रही है, वहाँ से कितनी दूरी पर थे आप?
जी जी जी। वैसे तो कीव से तो हम मेन कैपिटल से तो थे नौ सौ किलोमीटर दूर, लेकिन हमारे पास ही था सौ किलोमीटर दूर इवानो, वहाँ तक हमारी यूनिवर्सिटी तक हमला हुआ था।
हम्म। वहाँ तक हमला चल रहा था, यानी कि पल का कोई पता नहीं था कि क्या हो जाए अगले पल।
जी जी बिल्कुल। जी कुछ पता नहीं था उस वक्त का।
तो परिवार वाले काफ़ी परेशान हो रहे थे, आपसे बात चल रही होंगी लगातार उनके फ़ोन पर।
वो बहुत पूरी बात चल रही थी, लेकिन कभी कभी नेटवर्क इशू हो जाता था तो घर वाले बहुत परेशान हो जाते थे।
हम्म। आप इनके पिताजी हैं, क्या नाम है आपका?
जी मेरा नाम है इंशाद पहलवान।
जिस वक्त ये वहाँ फंसे हुए थे तो आप क्या कोशिश कर रहे थे कि बेटे को किस तरह से वहाँ से लाया जाए?
बस दुआ कर रहे थे अल्लाह से और उम्मीद कर रहे थे कि भाई बात करते रहते थे, जैसे ये तसल्ली दे दे भाई ऐसे ही हम मान ले गए।
हाँ। हम्म।
और परिस
मगर जिस तरह से हालात लगातार टेलीविज़न पे दिखा रहे हैं, समाचारों में चल रहे हैं, तो वो हालात काफ़ी जो है ख़राब वहाँ के हैं, तो कैसा उस दौरान
अब बहुत बहुत परेशानी का आलम था घर में।
हम्म।
रिश्तेदारों के फ़ोन आ रहे थे सबके कि भाई क्या हो रहा है। वो हमसे वहाँ तो बात नहीं करते थे, हमसे जानकारी करते थे लोग बाग, तो हम उन्हें भी तसल्ली देवे और हमें भरोसा भी था, सरकार की बात भी चल रही थी, ये भी भरोसा था कि सरकार काम कर रही है।
हम्म। हम्म। अभी भी बीस हज़ार बच्चे वहाँ फंसे हुए हैं, क्या कहेंगे, किस तरह से उनको निकाला जाए?
नहीं, वो इंशाल्लाह सब निकलेंगे वहाँ से और आ रहे हैं, फ्लाइट डेली आ रही है वहाँ से।
हम्म। हम्म। आपकी जो फ्लाइट आई वहाँ, फ्लाइट से आए, कैसे आए?
जी जी, फ़्लाइट से आया था मैं।
तो आ, क्या सुविधाएँ किस तरह से आपको लाया गया वहाँ से?
बिल्कुल ये लगा लीजिए अपने बच्चे की तरह लाया गया इंडियन एम्बेसी के थ्रू हमें।
हम्म।
खाने की सुविधा, पीने की सुविधा, हमें सब चीज़, पानी सब अलॉट किया।
एक चीज़ और हम आपसे पूछना चाहेंगे, ये ज़्यादातर समाचारों में भी ये चीज़ सामने आ रही है और सोशल मीडिया पर अक्सर ये चीज़ें आ रही हैं सामने कि तीस हज़ार जो किराया है वो साठ हज़ार करके वसूला जा रहा है, कुछ ऐसा है क्या?
ये हुआ था जब हमला हुआ था, जब हम रात को टिकट देख के सोए कि बाईस हज़ार की टिकट थी और जब सुबह को देखा तो साठ सत्तर, क्योंकि मेरे साथी ने भी सत्ताईस तारीख की टिकट कराई थी, वो एक लाख छः हज़ार की हुई थी।
हम्म। अच्छा, ये शुरुआती दौर में ऐसा रहा।
हाँ, शुरुआती दौर में जब ये हमला हुआ उस वक्त की बात है ये।
अच्छा, अब उसके बाद में कैसे आपको कितना किराया लगा?
हाँ, तो मैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आया इंडियन गवर्नमेंट के थ्रू, कोई पैसा नहीं लगा उसमें। जब बाद में जब हमला, लेकिन मेरा टिकट था तीन तारीख का, साठ हज़ार का मैंने करा लिया था।
नहीं, टिकट करा दिया था।
हम्म।
फ़्लाइट ही नहीं थी जल्दी की, तो तीन तारीख की मुझे करानी पड़ी, साठ हज़ार का टिकट हुआ था मेरा।
मगर सरकारी मदद वहाँ पहुँची, आपको वहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट लाया गया।
पहुँची और हमें निकाल लाया वहाँ से, इवैक्यूएट करा। बिल्कुल।
वाकई ये बहुत अच्छी बात है अपने आप में, क्योंकि लोग सरकार के ऊपर उंगलियाँ उठा रहे हैं और ये सरकार को लोग कोस रहे हैं कि जो वहाँ वहाँ पर लोग फंसे हुए हैं उनको निकाला नहीं जा रहा। अब ये साक्षात यहाँ बोलते हैं कि साक्षात को प्रमाण की ज़रूरत नहीं होती। जिस तरह आप वहाँ से आए, कितना आपके साथी आए हैं?
जी, मेरे साथ टू फोर्टी स्टूडेंट थे हम पूरे, और एक फ़्लाइट परसों आई थी हमारी और एक कल आई है हमारी टू टू फिफ्टी की।
हम्म। तो आपका पूरा यूनिट आ चुका है।
फर्स्ट ईयर पूरा यूनिट आ चुका है, उसमें कुछ सेकंड ईयर थर्ड ईयर भी थे।
हम्म। तो जिस तरह वहाँ आप बता रहे हैं कि आपके ऊपर से निकल के जा रहे थे, तो उस दौरान कैसा महसूस किया आपने?
बहुत डरावना माहौल था, खैर बताने लायक नहीं है, वो बच्चे रोने भी लगते थे कुछ तो, खैर ऐसे में, लेकिन वो ये कि हँसी मजाक करते रहे हम, हिम्मत से जुटे रहे, हो गया काम अल्लाह के शुक्र से।
हम्म। अच्छा, एक और बात बताइए कि जो आपकी यूनिवर्सिटी है उन्होंने उन्होंने कैसे मदद की उन्होंने?
यूनिवर्सिटी ने हमारी तुरंत पहले क्लास बंद की कि पहले आप अपने वतन वापस हो जाओ, जब हम आपकी ऑनलाइन क्लास दोबारा स्टार्ट करेंगे।
हम्म।
और हमारे सर हैं अमरीक सर, जो हमारे हेड हैं इंडियन स्टूडेंट के, उन्होंने लगा लीजिए वो तीन दिन सोए नहीं, सारा बस का अरेंजमेंट पहले हमें बॉर्डर तक छोड़ के आए, फिर वो वापस हुए। वो अब तक वहीं है बच्चों को निकालने के लिए, वो अब तक वापस नहीं आए हैं।
खाने पीने की सुविधाएँ क्या रहीं?
खाने पीने की आपने देखा होगा जैसे लॉकडाउन में आलम हुआ था, इमरजेंसी लगते ही ऐसे ही वहाँ सारे स्टोर खाली हो गए थे, सब अपने अपने भरने लगे थे घर में।
हम्म। कर्फ्यू जिस तरह वहाँ लगा दिया जाता था और बताया जा रहा है कि अभी भी कई सारी वीडियो सामने आई हैं कि जो छात्राएँ हैं, जो लड़कियाँ हैं, उनके साथ भी मारपीट हो रही है।
बिल, बिल्कुल वो सच बात है, पोलैंड और रोमानिया बॉर्डर बहुत क्रिटिकल सिचुएशन में है, वहाँ मारपीट भी हो रही है, हवाई फायरिंग भी हुई है, इमरजेंसी का बिल्कुल आलम है वहाँ। देखिए क्या होता है वहाँ पे। और मैं तो चाहूँगा कि इंडियन गवर्नमेंट और पोलैंड और रोमानिया बॉर्डर से रिक्वेस्ट करे कि उन्हें तसल्ली बख्श अपने वतन वापस किया जाए।
हम्म।
सर कैसा लग रहा है आपको, बेटे आपके पास में है आज जो है?
बस इससे खुशी का तो कोई और बात हो ही नहीं सकती।
हाँ।
भाई ये है कि अल्लाह ने इसको भेज दिया, आप अपने तसल्ली से घर पर आ गया तो सब पूरा।
अच्छा, एक चीज़ मैं थोड़ा सा पूछना चाहूँगा, आप पहलवान हैं और अच्छे खासे नामी पहलवान रहे अपने समय में, और आपके जो बेटे हैं इन्होंने भी पहलवानी शुरू की है, सुना हमने, तो आप इस लाइन में कैसे आगे, थोड़ा ये बताओ।
जी, पहलवानी में मेरा इंटरेस्ट था, शौक़ है, लेकिन शौक़
हाँ।
नहीं, पारिवारिक मामला है।
पारिवारिक है, पापा हैं तो हम भी हैं, लेकिन वो शौक़ तो हमेशा रहेगा ही, लेकिन आगे कुछ करियर में करने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा ना।
<laughs> अच्छा। जी जी। बिल्कुल, बहुत अच्छी आपने बात कही। और यहाँ रिश्तेदार भी मौजूद हैं, थोड़ा उनसे ही बातचीत कर लेंगे। और कैसे हैं सर आप?
बहुत बढ़िया है जी आप सर।
हाँ, कहाँ के हैं आप?
मैं गाँव चढ़ाव का रहने वाला हूँ।
उनके क्या लगते हैं?
मैं ये मेरे पहलवान इंसाद पहलवान मेरे फूफी के लड़के हैं।
अच्छा, रिश्तेदार हैं। यहाँ आप देख रहे हैं तस्वीरों में कि जो रिश्तेदार हैं वो देखने के लिए सुबह से लेकर शाम तक इसी तरह से लगातार रिश्तेदार यहाँ पहुँचते रहते हैं। और बच्चे को देखकर मिलकर कैसा लग रहा है सर आपको?
मैं बहुत इतना भी समझो बहुत ही खुशी हुई है अल्लाह से हमने बहुत दुआ मांगी रो रो के दुआ मांगी कि अल्लाह पाक हमारे बेटा आ जाए घर। है जी बहुत ही ज़्यादा आज आज भी समझो बहुत ज़्यादा
हाँ हाँ। जिस दौरान ये वहाँ पे थे उस दौरान तो बड़ा वैसा मामला हो।
बस ना खाना भी अच्छा ना लग रहा आप पानी पीना भी अच्छा ना लग रहा ये है कि ये आ जाए किसी तरीके से।
हाँ।
और हम ये कह रहे हैं कि सभी बच्चे जो भी वहाँ हैं हमारे इंडिया के सभी बच्चे हमारे वापस आ जाएँ।
हम्म। बहुत अपने, आपने अच्छी बात कही और वाकई ऐसा होना भी चाहिए कि जो इंडियन छात्र वहाँ पर इस वक्त फंसे हुए हैं वो भी वापस आ जाएं। आप इनके क्या लगते हैं?
चाचा हूँ जी।
आप चाचा हैं, कैसा लग रहा है आपको आपके बेटे आज?
ये हमें तो अपने बेटे से ज़्यादा बढ़िया कोई और लगेगा, भतीजा हमारा आ गया, पता उससे ज़्यादा खुशी होगी ना।
हाँ।
और हमें तो सबके सब बच्चों के लिए ये चाहते हैं इंडिया के सारे बच्चे आवें।
हम्म। सारे बच्चे जो वहाँ फंसे हुए हैं वो यहाँ पर आ जाएं और अपने परिवार में इसी तरह से जिस तरह जैद यहाँ पर आज अपने परिवार के पास बैठे हुए हैं वो सभी बच्चे सकुशल यहाँ पर पहुँच जाएं। सहयोगी मोहित तोती के साथ सहीर खान, खबर तहकीकात, बुलंदशहर।